नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के हमारी यूटूब चैनल घरेलूशिक छापर दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए ऐसा महतवपून वीडियो लेकर आएंगे आपके जो सिर का दर्द है वो हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे और इसको पीने से आपके पेट के कीड़े मर जाएंगे जी हां दोस्तों ये बहुत ही useful और शद्य पौधा है और इस पौधे का नाम है नीमबू जी हां दोस्तों नीमबू के पौधे की पत्यों को मसल कर सुंगने से आपके जो सरदर्द की समस्या है वो हमीसा के लिए ठीक हो जाएंगे और इसके फल ये जो नीमबू का फल होता है उसको पीने से इसकी खटी खुश्बू इसको खाने से पहले मुँँ में पानी ला देती है नीमबू के फलों के फैदे तो सभी जानते हैं फ्रेंज लेकिन इनके पत्यों के फैदे जो है वो बहुत ही कम लोग ही जानते हैं तो आ 10 ग्राम नीम्बू के पत्तों का रस लीजिए उसमें 10 ग्राम सहद मिला लीजिए और उसको रोज सुबह खाली पेट पीजिए इससे 10 से 15 दिन में आपके पेट के कीड़े का सफाया हो जाएगा नीम्बू के बीच के चूर्ण का हाकी लेने से पेट के कीड़ों का भी विनास हो जाते हैं यानि कि नीम्बू के बीच के भी बहुती और शुधिय गुण हैं बहुती उप्योगी हैं इसके अलावा यदि आपको मैग्रेन हैं यानि कि आधे सीर का दर्द है तो इसके लिए नीम्बू का बहुती अच्छा प्रयोग हैं आपके लिए नीम्बू का पत्तो का रश निकाल कर नांक से सूंगिये जिस फैक्ति को हमेशा सिर्दर्द बना रहता है उससे भी इसे सूंगने से सिग्र अराम मिलता है तो फ्रेंज जिस किसी को भी सिर्दर्द की समझ्या है वो खास नीम्बू के पत्तो को मसल कर सूंगे इसे सरदर्द में काफी अराम मिलेगा गाय का ताजा घी सुबे साम दो से चार बुन नाक में रूई से टपकाने से अथवा सूंगते रहने से आधे सिर्क दर्द याने मैं ग्रेन में काफी अराम मिलता है साथ ही इसकी प्रय जब हिस्से में दर्द हो उस तरफ साथ से आठ बुन उस तरफ के नाक से सरसो का तेल डालने से अत्वा सूंगने से दर्द एकदम बंध हो जाता है चार से पांच दिन तक ये प्रयोग कीजिए आप दो तीन बार इसी प्रकार से सुंगने से दर्द हमेशा के लिए ठीक हो जाता है आजे नीबु का रस एक दुबुन नाक में डालने से अगर आपके नाक से खुन गिर रहे तो वो भी ठीक हो जाता है ये रहा फ्रेंज आजका हमारा वीडियो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ हो तो पलीस हमारे वीडियो को लाइक करे शेयर करें और इसी तरीकी की उस्वल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल घरेली सिक्षा को सेश्क्राइब करें थैंग्यू